नमस्कार, स्वागत है आपका chunav aaj tak में। मैं हूं रवीश पाल सिंह। madhya pradesh में विधानसभा चुनाव का ये साल है और इस चुनाव में कई सारे मुद्दे होंगे, लेकिन इन चुनावों की सरगर्मियों के बीच madhya pradesh में एक विभाग सुर्खियों में बना हुआ है। सुर्खियों में बना हुआ है एक मिथक की वजह से। हम बात कर रहे हैं madhya pradesh में महिला एवं बाल विकास विभाग की। दरअसल इस विभाग के साथ एक बहुत पुराना मिथक जुड़ा हुआ है। मिथक ये कि जो भी इस विभाग का कार्यभार संभालता है, अगले चुनाव में उसे हार का सामना करना पड़ता है। कई सारे उदाहरण भी हैं जो madhya pradesh की राजनीति में इस विभाग के साथ जुड़े हैं और बाद में उन्हें हार का मुंह देखना पड़ा। हालिया उदाहरण देखें तो Congress छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुई Imrati Devi का नाम सामने आता है। Imrati Devi साल 2018 के विधानसभा चुनाव में Congress के टिकट पर डबरा विधानसभा सीट से जीत करके आती हैं। kamalnath सरकार में उन्हें महिला एवं बाल विकास विभाग दे दिया जाता है। 2020 में madhya pradesh की सत्ता में तख्ता पलट होता है, Congress की सरकार गिर जाती है और Congress छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में कई सारे विधायक आ जाते हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया समर्थक। उनमें से एक Imrati Devi भी थी। Imrati Devi महिला एवं बाल विकास विभाग में थी। 2020 के नवंबर महीने में उपचुनाव होते हैं, लेकिन देखिए उपचुनाव में Imrati Devi जो 15 महीने पहले ही उसी सीट से जीत करके आई थी Congress के टिकट पर, वो हार जाती हैं। लेकिन Imrati Devi अकेला ऐसा उदाहरण नहीं है जिनके पास महिला एवं बाल विकास विभाग था और उन्हें हार देखनी पड़ी। Imrati Devi के अलावा भी कई सारे नाम हैं जिसमें Kusum Mahdele का नाम है, Archana Chitnis का नाम सामने आता है और कई सारे दूसरे नाम भी हैं जिन्होंने ये विभाग संभाला लेकिन उन्हें हार का मुंह देखना पड़ा। अब सवाल यह है कि इस विभाग का नाम आखिर अब क्यों आ रहा है? तो अब आपको बता दें कि दरअसल ये विभाग इस समय madhya pradesh के मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan के पास है। madhya pradesh में 2023 में चुनाव भी होने हैं विधानसभा के। ऐसे में क्या पुराना ये जो मिथक है वो मिथक कायम रहेगा या shivraj singh chauhan जो कि madhya pradesh की राजनीति में शिखर तक पहुंच चुके हैं वो इस मिथक को तोड़ने में कामयाब होंगे? दरअसल shivraj singh chauhan का जो कद है madhya pradesh की राजनीति में, उसे देखते हुए तो ये माना जा रहा है कि shivraj singh chauhan इस मिथक को आसानी से तोड़ देंगे, क्योंकि वो जिस जगह से चुनाव लड़ते हैं वहां पर उन्हें हरा पाना लगभग नामुमकिन सा बना हुआ है। madhya pradesh की राजनीति में shivraj singh chauhan आज की तारीख में सबसे बड़ा नाम है। भारतीय जनता पार्टी उन्हीं के चेहरे पर चुनाव लड़ती है। madhya pradesh में वो युवक युवतियों के मामा कहलाते हैं तो अपनी लाडली बहनों बहनों के लिए वो भाई भी कहलाते हैं। ऐसे में अगर हम देखें तो जो कुछ पुराने नाम हैं जो सामने आते हैं उसमें Kusum Mahdele का नाम सबसे पहले आता है, जो 2003 में महिला एवं बाल विकास मंत्री रही madhya pradesh में, लेकिन 2008 के चुनाव में उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। 2008 में Ranjana Baghel भी चुनाव हारी थी। इससे पहले वो महिला एवं बाल विकास विभाग संभाल चुकी हैं, वो मनावर से हारी थी। 2013 के चुनाव की बात करें तो Maya Singh को महिला एवं बाल विकास विभाग की जिम्मेदारी दी गई थी। Maya Singh ग्वालियर से आती हैं और 2018 में जब विधानसभा चुनाव हुए थे तो सोचिए वही Maya Singh जो इसी महिला एवं बाल विकास विभाग में मंत्री रह चुकी हैं, वो हार जाती हैं, अपनी पारंपरिक सीट से हार जाती हैं वो। इसके अलावा अगर देखा जाए तो Lalita Yadav और Archana Chitnis ये भी महिला एवं बाल विकास विभाग में मंत्री बनती हैं, लेकिन अगला जो चुनाव होता है उसमें वो चुनाव हार जाती हैं। हालांकि इन सारे मिथकों को अगर देखें तो ये सभी नाम भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हैं, लेकिन जब हम बात करते हैं Congress के शासनकाल की, तो जब digvijay singh की सरकार थी तो जमुना देवी, उन्होंने इस मिथक को तोड़ा था। वो महिला एवं बाल विकास विभाग में मंत्री तो बनी, लेकिन उसके बाद जब चुनाव हुए तो वो हारी नहीं बल्कि जीत गई। इसलिए माना जा रहा है कि जब वो ये चुनाव जीत गई थी तो ये मिथक कहीं ना कहीं टूटा था। madhya pradesh में क्योंकि इस साल चुनाव होने हैं, कई सारी बातें होंगी, मिथक भी कई सारे सामने आएंगे, लेकिन अब सवाल उठता है कि क्या madhya pradesh की राजनीति में सर्वोच्च शिखर तक पहुंच चुके shivraj singh chauhan इस मिथक को जमुना देवी की ही तरह तोड़ पाने में कामयाब होंगे, या फिर madhya pradesh की राजनीति में ये मिथक अगर कायम रहता है तो कोई बहुत बड़ा उलटफेर होगा। देखना यह है कि 2023 के विधानसभा चुनाव में महिला एवं बाल विकास विभाग के साथ लगा ये मिथक कायम रहता है या फिर टूटता है। रवीश पाल सिंह, भोपाल, Chunav Aaj Tak.